Good morning everyone student, हम लोग क्लास फाइव के आज chapter second reproduction in animals के ये आपका सेकंड लेक्चर है। ओके, फर्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़े थे अप टू एग। एग के बारे में हमने बताया था कि एग क्या होता है। एग के अंदर जो कि हमारा ट्रांसपेरेंट पार्ट होता है उसको एल्बुमिन कहते हैं, जो येलो कलर का होता है उसे यॉल्क कहते हैं, एग के ऊपर जो पार्ट्स होता है उसे हम लोग एग सेल कहते हैं। ओके, तो आज हमें क्या पढ़ना है, आज हम लोगों को पढ़ना है life cycle of a hen. हम लोग कहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, life cycle of a hen. Okay, तो हम लोग देखने वाले हैं कि what is the life cycle of a hen. एक मुर्गी जो होता है उसके जो कि हेन का लाइफ साइकिल क्या होता है। ओके, the growing baby और embryo of a hen developed inside the egg and when fully developed hatches out as a chick. ठीक है, अब देखिए पूरे इस सेंटेंस का पहले मतलब समझना है। The growing baby, जो अंडे के अंदर आपका बेबी ग्रो होता है, ठीक है ना, बच्चे जो हमारे बढ़ते हैं। ओके, एम्ब्रायो का मतलब बताया था बेटा लास्ट क्लास में, एम्ब्रायो का मतलब क्या होता है, भ्रूण, ठीक है ना। तो embryo of a hen developed inside the egg, कहाँ पर वो आपका जो कि विकसित होता है, अंडे के अंदर। Okay, and when fully developed, जब वो पूरे तरह से विकसित हो जाता है, hatches out as a chick, वो आपका क्या हो जाता है, हैचिंग होने के बाद वो बाहर आ जाते हैं as a chick. As a chick, chick मतलब क्या होता है, चिक मतलब चूजा, मुर्गी का बच्चा। चिक मतलब चूजा या फिर मुर्गी का बच्चा, ठीक है। हैचिंग मतलब क्या होता है, अंडे से बाहर निकलना, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले आपके पास क्या हो गया, एक देखिए वर्ड मिला है वार्म, यहाँ पर एक वर्ड मिला आपका वार्म। तो सबसे पहले हम लोग वार्म का मतलब जान लेते हैं क्या होता है, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, हैच। चलिए सबसे पहले हम हैच लिख देते हैं, H A T C H, hatch. ऐसे लास्ट क्लास में भी आपको हैच का मतलब हम बताए थे। हैचिंग का मतलब क्या होता है, अंडे से, अंडे से निकलना, ठीक है, अंडे से बाहर निकलना। ओके, नाउ इसके बाद चिक, एक नया वर्ड मिला था क्या, चिक। चिक मतलब क्या होता है, चूजा, या फिर और हम लोग क्या बोल सकते हैं, चूजा की जगह पर और क्या बोल सकते हैं हम लोग बेटा, इसको हम लोग बोलेंगे मुर्गी का बच्चा। ओके, जो मुर्गी के बच्चे होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मुर्गी के बच्चे को चूजा बोला जाता है। ओके, चलिए इसके आगे देखते हैं। The embryo developed into a chick, जो आपका भ्रूण होता है वो क्या होता है, चिक में बदल जाता है, मुर्गी के बच्चे में बदल जाते हैं। Okay, when the egg is, when the egg is kept warm, कब, जब उसके जो अंडे को क्या किया जाता है, वार्म किया जाता है, ठीक है ना। तो एक नया वर्ड क्या मिला, वार्म, ठीक है। तो हम इसे इरेज करते हैं, न्यू वर्ड को लिखते हैं, आप लोग कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा। तो हमारे पास वर्ड मिला है वार्म। वार्म मतलब क्या होता है, वार्म मतलब गर्म होता है। ओके, तो लिख लेते हैं वार्म, वार्म मतलब गर्म। ओके, नाउ आगे देखते हैं। This is why hen sit on the egg, और यही कारण होता है कि मुर्गी क्या है, हमारे जो मुर्गी होती है वो अंडे के ऊपर बैठती है, उसे क्या करती है, वार्म अप करती है, गर्म करती है, ठीक है। तो this is why hen sit on the egg for a many days, बहुत दिनों तक क्या करती है मुर्गी, अपने अंडे के ऊपर बैठती है। Before the egg finally hatches, कब तक, जब तक उसमें हैचिंग नहीं हो जाता है, जब तक उससे चूजे बाहर नहीं आते हैं, किससे, अंडे से। Okay, the chick eat and grows into a adult. अब देखिए ये जो चूजे होते हैं कब खाते हैं, जब वो बड़े हो जाते हैं। एडल्ट मतलब क्या होता है, बड़ा हो जाना, ओके, वयस्क हो जाना। Okay, the adult lay egg and the cycle continue. अब देखिए एडल्ट जो होते हैं हमारे क्या हो जाते हैं, लेइंग एग। अब देखिए ये हमारा क्या हो गया, मुर्गी बड़ी हो गई। अब वो फिर से क्या करेगी, ले एग, फिर से वो अंडे को क्या करेगी, हैचिंग करेगी, अंडे के ऊपर जो कि वार्म अप करेगी बैठकर, ठीक है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वार्मिंग अप और hatching up. Okay, and the cycle is continued, और ये आपका विधि क्या होता है, चलता रहता है, ठीक है ना। तो चलिए फिगर में देखिए, यहाँ पर फिगर में क्या है, देखिए यहाँ पर एक जो कि है एडल्ट चेन है, ठीक है। एडल्ट चिक ने क्या किया, एक अंडे को दिया। ओके, अब इस अंडे को ये जो कि मुर्गी क्या करने वाली रहेगी, इसके ऊपर हैचिंग करेगी, ठीक है ना। तो हैचिंग का मतलब क्या हो गया, इसके ऊपर बैठेगी, इसको वार्म अप करेगी, वार्म अप करने के बाद इसमें क्या होगा, एम्ब्रॉय। देखिए आपको फिगर में इस अंडे के अंदर ऐसा नहीं लग रहा, देखिए तो बेटा यहाँ पर कि एक आपका मुर्गी का बच्चा छोटा सा है। अब उसको क्या करेगी वो, कंटिन्यूअसली उस पर वार्म अप करती रहेगी, ठीक है। वार्म अप करने के बाद जब ये हैचिंग कंटिन्यू होता रहेगा तो उसके बाद क्या होगा, यहाँ से अंडे से एक जो कि आपका चिक बाहर आएगा। तो अंडे से जो बाहर देखिए फूट कर यहाँ पर एक जो कि आपका चिक दिख रहा है ना, मुर्गी का बच्चा, और यहाँ पर फाइनली एक चिक बाहर आ गया। और ये चिक क्या हो जाएगा, जब समय बीतेगा तो ये बड़ा हो जाएगा, फिर से ये एडल्ट चिक फिर कंटिन्यू होगा। अब फिर से ये मुर्गी क्या होगी, फिर से ये अंडा देगी मुर्गी, ठीक है, फिर से अंडा देगी, फिर से यहाँ पर एम्ब्रॉय बनेगा, एम्ब्रॉय के बाद फिर से हैचिंग होगा, हैचिंग के बाद फिर से चिक आएगा, चिक के बाद फिर से जो कि आपका एडल्ट चिक आएगा। तो ये प्रोसेस क्या होता है, लगातार आपका कंटिन्यू होते रहता है बेटा, ठीक है। तो यही आपका क्या है, this is the life cycle of a hen, यही जो कि हमारा साइकिल है मुर्गी का, जो कि डेवलपमेंट होने का, ग्रो होने का। ओके, चलिए अब यहाँ पर देखिए चेक योर प्रोग्रेस है, हमारे पास क्या है, चेक योर प्रोग्रेस। ओके, तो देखिए सबसे पहला चेक योर प्रोग्रेस में क्या है, ग्रोइंग अ बेबी इनसाइड। देखिए first one, growing a baby inside the hen egg is. अगर हमारे पास जो मुर्गी के अंडे होते हैं तो उसके अंदर जो बेबी हमारा ग्रो होता है तो उसको कौन सा प्रोसेस बोलते हैं, it is known as a hatching. क्या होता है, हैचिंग। तो यहाँ पर क्या लिख लीजिएगा फर्स्ट में, हैचिंग। ओके, चलिए इसके बाद सेकंड यहाँ पर हम लिखते हैं। सेकंड क्या है, white part inside the egg. जो अंडे के अंदर वाइट वाला पार्ट होता है तो उसे हम लोग क्या जानते हैं नाम से, देखिए याद कीजिए लास्ट क्लास में हम पढ़ाए थे ना, उसे एल्ब्यूमेन बोला जाता है। क्या बोलते हैं, एल्ब्यूमेन। ओके ना, थर्ड देखिए क्या है, hard covering of a hen egg. जो अंडे के ऊपर हार्ड कवर होता है बेटा वाइट कलर का, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसका नाम क्या है, एग सेल। क्या है, it is known as a egg shell. ठीक है, तो इसको हम लोग एग सेल बोलते हैं। ओके, चलिए इसके बाद फोर्थ वन देखते हैं क्या है, yellow part inside the egg. जो अंडे के अंदर पीले वाले जो हिस्से होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते थे, yolk, Y O L K, yolk. Okay, now fifth one, process by which the animal produce their young one. एक ऐसा विधि जिसमें हमारा एनिमल प्रोड्यूस करता है उसको क्या कहते हैं, it is known as a reproduction. It is known as a reproduction. Okay, चलिए तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को कॉपी में नोट डाउन कर लेना है। ओके, देखिए यहाँ पर टी के बाद आई ओ एन यहाँ पर लिख लीजिएगा, रिप्रोडक्शन, टी आई ओ एन। ठीक है, ओके, चलिए इसके बाद आगे देखते हैं नेक्स्ट लाइफ साइकिल। अगला लाइफ साइकिल हमें क्या पढ़ना है बेटा, life cycle of a frog. Next हमें क्या पढ़ना है, life cycle of a frog. Frog मतलब क्या होता है, मेढक। ओके, देखिए the life cycle of a frog occurs both in water, both in water and on the land as it is an amphibian. जो हमारे मेढक होते हैं, ठीक है ना, तो इनका जो जीवन होता है कहाँ अकर्स होता है, it occurs both in a water, पानी में भी और लैंड में भी। ये पानी में भी रहते हैं और ये जमीन पर भी रहते हैं। और इस तरह के प्राणी को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्फीबियन। क्या बोलते हैं, एम्फीबियन। ओके, एम्फीबियन एक नया वर्ड आ गया। तो एम्फीबियन का मतलब क्या होता है, एम्फीबियन का मतलब होता है उभयचर। उभयचर, उभयचर का मतलब क्या हुआ बेटा, जो जल में भी रहे और जो थल में भी रहे। इसका मतलब क्या, जो पानी में भी रहेंगे जो जमीन पर भी रहेंगे उसको हम लोग एम्फीबियन बोलते हैं। ठीक है ना, तो उस तरह के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्फीबियन बोलते हैं। ओके, तो आपको याद रखना है, कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, एम्फीबियन का मतलब होता है उभयचर। ओके, चलिए The adult frog lay bunches of a egg. अब देखिए जो आपके एडल्ट फ्रॉग होते हैं, एडल्ट फ्रॉग का मतलब क्या हो गया, बड़े मेढक। जो बड़े मेढक होंगे वो क्या करते, बंचेज ऑफ एग। बंचेज का मतलब क्या होता है, गुच्छे में बहुत सारे जो कि क्वांटिटीज में, ठीक है ना। तो देखिए ये आपका एक जो कि मेढक है, ओके, ये मेढक क्या है, बहुत सारा अंडा देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये क्या हो गया, बंचेज ऑफ एग हो गया, ठीक है ना। Is called a spawn in a water. जब ये पानी में अंडे देते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, स्पॉन, ठीक है। तो यहाँ पर स्पॉन का मतलब क्या हो जाएगा, S P A W N, spawn. Spawn क्या होता है, जल जीवों का अंडे, जल जीवों मतलब जो जल में जीवन जिसका है, ठीक है ना, उसके अंडे को हम लोग क्या बोलते हैं, जल जीवों के अंडे लिखते हैं बेटा, जल जीवों के अंडे, ओके। तो जो जल में रहने वाले प्राणी होंगे उनके अंडे को हम लोग क्या बोलते हैं, it is known as a spawn, okay. Now the egg developed into a tadpole with a gills and a tails. अब देखिए सबसे पहले ये अंडा था, अंडा से एम्ब्रॉय हुआ और ये क्या हो जाएगा, ये आपका टेडपोल बन जाएगा, ठीक है ना। तो जब एग हमारा कन्वर्ट होता है किसमें, the egg developed into a tadpole, जब वो अंडा आपका टेडपोल में कन्वर्ट होता है विथ अ गिल्स है ना टेल, तो उस समय क्या होता है, उनके गिल्स होते हैं और टेल होते हैं। तो गिल्स मतलब क्या होता है, गलफड़ा होता है बेटा, एंड टेल्स मतलब पूंछ, तो उनके पूंछ भी रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस टेडपोल का देखिए पूंछ दिख रहा है ना, ओके। अब देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया टेडपोल नया सा, ठीक है। तो हम लोग इसको इरेज करके टेडपोल का मीनिंग देखते हैं कि टेडपोल का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। चलिए क्या है हमारा new word, tadpole, T A D E tad, P O L E, okay. तो टेडपोल का मतलब होता है आपका मेढक के बच्चे। क्या होते हैं, मेढक के बच्चे, ओके। कॉपी में लिख लीजिएगा, टेडपोल का मतलब क्या है, मेढक के बच्चे, okay. Now a tadpole look different from adult frog. अब देखिए जो ये टेडपोल है, ये टेडपोल क्या है, अलग दिखते हैं किससे, एडल्ट फ्रॉग से। किससे दिखते हैं अलग, एडल्ट फ्रॉग से, ठीक है ना। देखिए अब यहाँ पर ये क्या है, ये आपका एडल्ट फ्रॉग है, ओके। अब ये आपका क्या हो गया, एडल्ट फ्रॉग, और ये टेडपोल, क्या ये दोनों एक दूसरे से अलग दिख रहे हैं? देखिए यहाँ पर भी ये टेडपोल के, ये दोनों में क्या है, डिफरेंसेज है, ये अलग दिखते हैं, ओके। कैसे अलग दिखते हैं, as the tadpole tadpoles grow, जैसे जैसे टेडपोल हमारा क्या होता है, बढ़ता जाता है, it developed a lung and a limbs. इसमें क्या होते हैं, लंग्स और लिम्स हमारे डेवलप्ड हो जाते हैं, ठीक है। तो लंग्स मतलब तो फेफड़ा होता है बेटा, आप लोग जानते ही हो। लिम्ब क्या होते हैं, लिम्स मतलब क्या होता है, एक नया वर्ड है ना, L I M B S, limbs. Limbs मतलब क्या होते हैं? एक्सटर्नल अंग, मतलब बाहरी जो कि उसके अंग आ जाते हैं। तो देखिए इसके बाहरी अंग कहाँ पर, यहाँ पर देखिए एक आया, देखिए ये एक हमारा, ये एक एक्सटर्नल, तो ये सब बाहरी अंग क्या हो गया, इसके पैर आ जाते हैं। ओके, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग लिम्स बोलते हैं। आया समझ में? चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। Now it become, it becomes, sorry यहाँ पर है ना बेटा, it developed a lung and a limbs and the tail is reduce. अब उसके बाद क्या होगा, जब ये जैसे जैसे बड़े होंगे इनके टेल्स क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। देखिए ये पूंछ जैसा आपका दिख रहा है ना, मगर ये बड़े वाले मेढक में क्या आपको पूंछ दिखता है? नहीं, तो वो क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। Okay, now it becomes a young frog and move to the land. और ये क्या होते हैं, जब बड़े हो जाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद ये मूव कर जाते हैं, चले जाते हैं कहाँ, लैंड पर, जमीन के तरफ चले जाते हैं। Okay, the young frog grows, जो हमारे यंग फ्रॉग होते हैं वो क्या हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, and developed into a adult frog. और उसके बाद वो कैसे बन गए, एक हमारे वयस्क मेढक की तरह जो बड़ा मेढक होता है। The adult frog lays a egg in a water. अब देखिए जो ये बड़े वाले मेढक है, ये बड़ा वाला मेढक है, अब ये क्या करेगा, अंडा देगा, ठीक है। तो अंडे देने के बाद क्या करेगा, लेइंग अ एग, फिर से वो क्या करेगा, उससे वार्म अप करेगा। तो laying a egg in a water, ये अंडे कहाँ पर देंगे, पानी के अंदर देते हैं। ये लोग अंडे कहाँ देंगे, पानी के अंदर देते हैं। एंड the cycle continues, और इस तरह से ये साइकिल क्या होता है, चलता रहता है, ठीक है ना। तो चलिए फिगर के थ्रू हम आपको साइकिल को एक बार समझाते हैं। देखिए ये आपका क्या है, ये आपका एडल्ट फ्रॉग है, इसने अंडा दिया, ठीक है। अंडा कैसे दिया, बंचेज ऑफ एग दिया, बहुत सारे अंडे को एक बार दिया। अब इस अंडे में क्या हुआ, एम्ब्रॉय आया। एम्ब्रॉय का मतलब क्या होता है, भ्रूण, ओके, बेबी बर्थ करने के लिए। अब यहाँ से फिर ये आपका क्या हो गया, प्रोसेस कंटिन्यू हुआ, तो ये टेडपोल बना। टेडपोल वैसे ही बना तो इसके क्या हो गया, एक्सटर्नल पार्ट्स आ गए, ठीक है ना। जैसे आपका लिम्स आ जाता है और टेल आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे ही tadpole with the two legs, अब इसके क्या हुए, लिम्स कैसे निकले, दो हमारे, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ना, दो इसके लेग आ गए, ठीक है। अब इसके बाद कुछ दिन और बाद क्या हुआ, इसका देखिए टेल आया, और टेल के साथ कितने, चार इसके लेग आ गए। यहाँ देखिए चार इसका जो कि पैर दिख रहा है ना बेटा, फोर लेग्स आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर से समय बीता, समय का जैसे ही आपका पास होता है तो ये क्या हो गया, यंग फ्रॉग में कन्वर्ट हो गया, young frog to adult frog. तो एडल्ट फ्रॉग में जाएगा तब इसके साथ क्या होने वाला है कि इसके जो पूंछ है, जो आपके इस टेडपोल के पूंछ है, ये क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे टेल, ठीक है। तो ये आपका एडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये प्रोसेस होता है life cycle of a frog, okay. चलिए, a tadpole changes its form internally it as it grows into a frog. Such a changes of a form in a life cycle of a animal is called a metamorphosis. अब देखिए यहाँ पर एक हमारे पास न्यू सेंटेंस आया, क्या, A tadpole changes its forms entirely as to grow into a frog. अब देखिए एक टेडपोल जब था, छोटा था, हमारा मेढक का बच्चा था, तो जब मेढक का बच्चा था और एडल्ट जब वो मेढक बना तो उसमें क्या हो गया, चेंजेस आया। क्या हुआ, बदलाव आया, ठीक है। तो जो इस तरह के बदलाव होते हैं किसमें, लाइफ साइकिल ऑफ एनिमल, जानवरों के अंदर जो इस तरह का बदलाव आते हैं इसको हम लोग क्या जानते हैं, this is known as a metamorphosis, this is known as a metamorphosis. Okay, तो इस तरह का चेंजेस को हम लोग क्या बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस का मतलब क्या होता है, रूपांतरण। रूपांतरण का मतलब क्या हो गया बेटा, चेंज करना, बदलना, ठीक है ना, रूपान रूपांतरण, ओके, या फिर और क्या बोल सकते हैं इसको, बदलना, ओके। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या पढ़ना है, life cycle of a butterfly. हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, life cycle of a butterfly. तो बटरफ्लाई मतलब क्या होता है बेटा, तितली। बटरफ्लाई मतलब तितली होता है, ठीक है ना। तो देखिए इसके लाइफ साइकिल को देखेंगे कि ये आपका कैसे एक जो कि है न्यू जो कि बटरफ्लाई का हमारा डेवलपमेंट होता है। Okay, the life cycle of a butterfly also shows the metamorphosis. इसके भी हमारे क्या होते हैं, मेटामॉर्फिस होते हैं। ये भी जब छोटे होते हैं तो उस समय कुछ दूसरे टाइप के होते हैं, और जब ये बड़े हो जाते हैं तो उनमें क्या हो जाता है, रूपांतरण हो जाता है, चेंजिंग हो जाता है, बदल जाते हैं, वो दिखते कुछ और भी है बड़े होने के बाद। Okay, the egg of a butterfly first developed into a caterpillar. जो हमारा एग होते हैं किसके, the egg of a butterfly. Okay, the egg of a butterfly first developed into a caterpillar और अ लार्वा। कैटरपिलर और अ लार्वा। लार्वा क्या होता है बेटा, कीड़े के जो बच्चे होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लार्वा बोलते हैं, ठीक है ना। तो लार्वा का मतलब क्या होता है, या फिर कैटरपिलर का मतलब क्या होता है, जो हमारे कीड़े के बच्चे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर किस चीज़ का बच्चा है हमारा, बटरफ्लाई का। तो जो बटरफ्लाई के बच्चे हैं छोटे से, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैटरपिलर और लार्वा। देखिए यहाँ पर इस फिगर में देखिए दिख रहा है ना बेटा, तो इस फिगर में जो आपको दिख रहा है ये क्या है, ये आपका कैटरपिलर है या फिर लार्वा इसको बोलेंगे। ये क्या है आपका बटरफ्लाई का, जो कि आपका स्मॉल बेबीज है, बच्चा है, ठीक है ना। लार्वा ऑन अ हेचिंग। अब यहाँ पे क्या होता है, हेचिंग होता है। The caterpillar wraps itself in a covering called the cocoon और चेंजेज इनटू अ पीपा। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, जब कैटरपिलर जो हमारे छोटे से जो बच्चे होते हैं किसके, बटरफ्लाई के, वो क्या करेंगे, caterpillar wraps, W R A P S, wraps मतलब क्या होता है, लपेटना या फिर छिपाना, लपेटना या फिर छिपाना। चलिए यहाँ पर लिख देते हैं word meaning, W R A P S, wraps. Wraps का मतलब क्या हो गया, रैप्स का मतलब लपेटना, लपेटना या फिर छिपाना।
ओके, चलिए, the caterpillar wrap itself in covering. अब क्या हो गया यहाँ पर, जो आपका कैटरपिलर है, जो आपके तितली के छोटे बच्चे हैं, वो खुद को क्या करते हैं, लपेट लेते हैं। क्या करते हैं, कवरिंग मतलब ढक लेते हैं, ठीक है ना, कॉल्ड द कनून, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, cocoon. Okay, and changes into a pupa, और ये क्या हो जाता है हमारा प्यूपा में बदल जाता है। देखिए तो ये हमारा क्या था, देखिए हम फिगर में आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर हमारा क्या है बेटा, देखिए ये कैटरपिलर लार्वा था, यहाँ से ये अपने आप को इसमें क्या किया, लपेट लिया, ठीक है, तो ये क्या बन गया, pupa. Okay, pupa. The pupa developed and changes into a butterfly, और ये प्यूपा क्या हो जाता है, बदल जाता है किसमें, बटरफ्लाई में, तितली में, which come out of the cocoon, और ये क्या है, इस कनून से हमारे बाहर आ जाते हैं। Okay, the adult butterfly later lay eggs and the cycle is continue, और जो हमारे बड़े वाले जो तितली हो फिर से क्या करेंगे, इसी तरह से ये अंडा देंगे बड़ी तितली। देखिए फिगर में समझा रहे हैं, ये हमारी एडल्ट बटरफ्लाई है, ये अंडा दिए, एक देने के बाद फिर से यहाँ पर लार्वा और कैटरपिलर बनेगा, कैटरपिलर फिर से क्या होगा, प्यूपा बनेगा, प्यूपा से फिर से क्या होगा, हमारा एक एडल्ट बन जाएगा यहाँ पर बटरफ्लाई। तो ये प्रोसेस क्या होता है, कंटिन्यू हमारा हो रहा है। तो इस तरह के जो प्रोसेस होते हैं कंटिन्यू, इसको क्या बोलते हैं, life cycle of a butterfly. ये इनके क्या है, जीवन चक्र है, ठीक है ना, बटरफ्लाई का ये आपका जीवन चक्र है। ओके, चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्या हमें करना है। Our next is check your progress. यहाँ पर आपको क्या करना है, चेकिंग योर प्रोग्रेस। ओके, देखते हैं आप लोगों ने क्या पढ़ा है। देखिए पहला क्या है, एग ऑफ अ फ्रॉग। आपको क्या करना है, एग ऑफ अ फ्रॉग दिया हुआ है और उसके साइकिल को बताना है, और यहाँ पर कुछ वर्ड दिए हुए हैं, ठीक है। तो देखिए एग ऑफ फ्रॉग जब था सबसे पहले तो वो क्या बना था हमारा, टेडपोल बना था। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख लेंगे, टेडपोल। ओके, now tadpole से हमारा कहाँ कन्वर्ट हुआ था बेटा, टेडपोल के बाद क्या आएगा, यंग फ्रॉग। क्या आएगा, Y O Y O U N G, young frog. Okay, young frog के बाद ये क्या बन गया था, एडल्ट फ्रॉग। क्या बना, adult, A D U L T, adult frog. Okay, चलिए, तो ये आपका एग ऑफ अ फ्रॉग था। दूसरा क्या है, एग ऑफ अ बटरफ्लाई। यहाँ पर हम लिखते हैं बेटा ऊपर में, ठीक है ना। देखिए egg of a butterfly, butterfly हमारा सबसे पहले क्या हुआ, देखिए यहाँ पर एग हमारे पास है, अंडे के बाद क्या आया, लार्वा और कैटरपिलर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या मिल गया, कैटरपिलर, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ पर भरना है क्या, कैटरपिलर। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे C A T E R, caterpillar, पिलर। ओके, कैटरपिलर के बाद देखिए, कैटरपिलर के बाद हमारा क्या आएगा, कैटरपिलर बन गया। कैटरपिलर के बाद क्या है, प्यूपा। देखिए तो ये कैटरपिलर है ना बेटा, यहाँ से ये कहाँ गया, प्यूपा की तरफ। तो देखिए यहाँ पर प्यूपा है, तो यहाँ पर हम लोग ले लेंगे पी यू पी ए, प्यूपा, ठीक है। और ये प्यूपा फिर से क्या बन गया, ये प्यूपा फिर से चेंज होने के बाद क्या हो गया, बटरफ्लाई बन गया। तो यहाँ पर लिख लेंगे बटरफ्लाई। ओके, ये आपका बटरफ्लाई का जो कि आपका लाइफ साइकिल के बारे में दिया हुआ था। अब देखिए कुछ और भी यहाँ पर वर्ड है, जैसे एडल्ट, हेन, चिक, ठीक है। तो ये आपको क्या बताना है, एग ऑफ अ हेन का। तो एग ऑफ हेन किसमें कन्वर्ट होगा, चिक, और चिक किसमें होगा, एडल्ट हेन में हो जाएगा। ओके, तो आप लोग इसको बुक में नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, चलिए इसके बाद आगे देखते हैं एमसीक्यू। हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। ओके, पहला देखते हैं सर्कल द करेक्ट आंसर। क्या बोला गया, जो करेक्ट आंसर है उसको क्या करना है, आपको सर्कल करना है। ओके, तो पहला पढ़िए क्या है, this animal reproduce by giving a birth to a young one. अब यहाँ पर जो आपके पास ऑप्शन दिया है इसमें से कौन सा ऐसा एनिमल है जो अपने बेबी को कैसे, यंग वन को बर्थ, जन्म देते हैं। ओके, तो देखिए पहला ऑप्शन क्या है, हेन। हेन मतलब मुर्गी। अब मुर्गी क्या आपके बच्चे को जन्म देती है? नहीं, सबसे पहले वो अंडे से जन्म देती है बेटा ना, वो अंडे से देती है, तो ये आंसर नहीं होगा। काव, काव क्या है, अपने बछड़े को डायरेक्ट वो जन्म देती है, कोई अंडा नहीं देता। स्नेक, सांप क्या होता है, अंडा देता है। फ्रॉग अभी देखे तो अंडा देता है, तो अंडे से उनके बच्चे आते हैं। तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर काव हो जाएगा। ओके, चलिए इसके बाद सेकंड देखते हैं। A change of a form in the life cycle of a animal is called this. बोला गया क्या कि जो आपका बदलाव होता है किसमें, लाइफ साइकिल, जीवन चक्र में, किसके, एनिमल्स में, उसको क्या बोलते हैं। तो अभी बताया ना बेटा क्या होता है, it is known as a metamorphosis, it is known as a metamorphosis. Okay, चलिए सी वन देखते हैं, बी हो चुका है, इसके बाद हम लोग सी देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सी। देखिए सी में क्या गिवन है, life cycle of a frog has this stage. अब life cycle of a frog, frog का जो हमारा लाइफ साइकिल है, जीवन चक्र है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं। देखिए कैटरपिलर, कैटरपिलर तो बटरफ्लाई में आया था। स्पॉन, स्पॉन मतलब क्या हो गया, जो पानी में हमारे अंडे देते हैं। चिक, चिक मतलब मुर्गी का बच्चा, नहीं मुर्गी का बच्चा तो फ्रॉग से मतलब नहीं है। हेन, हेन मतलब मुर्गी भी नहीं है। तो यहाँ आंसर क्या होगा, स्पॉन हो जाएगा। स्पॉन क्या होता है अभी बताया था ना, स्पॉन का मतलब कि जल जीवों के अंडे, जो जल में हमारे अंडे देते हैं जीव, तो हमारा फ्रॉग कहाँ अंडा देता है, जल में देता है। ओके, चलिए इसके बाद हम लोग डी देखते हैं। डी में क्या है बेटा, the transparent substance filled inside the egg is this. इसमें से कौन से है जो ट्रांसपेरेंट मतलब क्या, जिसको आर पार दिखता है। तो देखिए यॉल्क, यॉल्क मतलब क्या हो गया, अंडे का वो पीला वाला भाग, उसके तो जो कि हमारे आर, आर पार दिखता नहीं है। एल्ब्यूमेन, एल्ब्यूमेन क्या होता है, जो सादे रंग का ट्रांसपेरेंट होता है, तो यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। ओके, नाउ इसके बाद क्या है, मैच द फ्लोइंग। इसके बाद हमारा क्या है topic, match the following. Okay, match the following देखते हैं। देखिए पहला क्या है, ह्यूमन। तो ह्यूमन हमारे जो कि क्या करते हैं, ह्यूमन हमारे बच्चे को बर्थ करते हैं। तो यहाँ से ह्यूमन किससे मिलेगा, बेबीज के साथ मिला देना है, ठीक है। फ्रॉग, फ्रॉग मतलब मेढक। तो मेढक हमारा क्या होता है, मेढक जो कि उसके बच्चे को क्या बोलते हैं, टैडपोल। तो देखिए यहाँ पर एक टैडपोल है फर्स्ट वाले में, तो इसके साथ मैचिंग कीजिए। बटरफ्लाई, ओके क्या है, बटरफ्लाई। तो बटरफ्लाई हम लोग अभी देखे थे क्या होता है, कैटरपिलर। हेन, मुर्गी के बच्चे को क्या बोलते हैं, चिक। ओके, उसके बाद स्नेक, स्नेक क्या करते हैं, अंडे देते हैं। तो स्नेक आपका मैच किसके साथ होगा, एक के साथ हो जाएगा। ओके, चलिए इसके बाद थर्ड वन देखते हैं। थर्ड में क्या दिया हुआ है, rewrite the sentence in the correct order. आपको क्या करना है, यहाँ पर सही लिखना है जो गलत है। Snake and hag, snake and hens give a birth to a young ones. क्या वो बच्चे को जो कि डायरेक्टली देते हैं बेबी को, नहीं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, snake and hens gives a egg, gives a egg to a young ones. कैसे, डायरेक्ट वो बर्थ नहीं करते, यहाँ पर बर्थ के जगह पर क्या होगा, बर्थ के जगह पर क्या होगा, give a egg to young ones. वो अंडे से अपने यंग वंस को बर्थ करते हैं, ठीक है। तो snakes and the hen gives a egg to young ones. Okay, चलिए सेकंड क्या है, the egg of a hen hatches to form a tadpole. अब जो कि एग ऑफ अ हेन, जो आपका मुर्गी के जो अंडे होते हैं हैचेस करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको टैडपोल बोलते हैं। उसको तो टैडपोल हम लोग नहीं बोलते हैं। तो वहाँ से आपको क्या मिलता है, वहाँ से आपको चिक मिलता है। क्या होगा, the egg of a hen hatches to form a chick. क्या होगा, to form a chick. Okay, चलिए बेटा आप लोग इसको जो कि है खुद से ट्राई कीजिएगा, इसको खुद से ट्राई कीजिएगा। अगर अच्छे से अगर हो जाता तो अच्छी बात है, अदरवाइज नहीं तो हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन नंबर थर्ड से जितने भी बचे हुए क्वेश्चन होंगे सारे का आपको जो कि है आंसर लिखवाएंगे, ठीक है ना। तो सारे का जो कि आंसर क्वेश्चन नंबर थर्ड है, यहाँ पर देखिए रीराइट द सेंटेंस, उसके बाद फोर्थ फिफ्थ सिक्स, ठीक है, long answer short answer answer in word, इन सारे का आंसर आपको हम नेक्स्ट क्लास में प्रोवाइड करेंगे, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्लास में प्रोवाइड करने से पहले आपको काम क्या करना है, आपका जो कि वर्क यही है कि आपको, आपको घर पे चैप्टर को बहुत ही अच्छे से रीड आउट करना है, ठीक है ना, पढ़ना है। ओके, और आपका होमवर्क क्या होने वाला है, आप लोग इसको याद कीजिएगा और वर्ड मीनिंग को कॉपी में लिख लीजिएगा। वर्ड मीनिंग को कॉपी में लिखना है। Your homework is what, write a word meaning in, write a word meaning and learn it. Write a word meaning and learn at home. Okay, now दूसरा होमवर्क क्या है आपका, देखिए यहाँ पर question number one and two, question number one and two, इसको आपको कॉपी में लिखना है, ठीक है। Question number one and two, write it and learn it. Okay, इसको लिखना है, write it and learn it, और इसको आपको याद करना है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड को आप लोग छोड़ दीजिएगा, ट्राई खुद से कीजिएगा, अगर हो जाता तो ठीक है बेटा, अदरवाइज नहीं तो हम नेक्स्ट क्लास में कराएंगे, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड को जस्ट आपको ट्राई करना है, ठीक है। ओके, तो आज का क्लास को हम यहीं पर ऑफ करते हैं। Thank you everyone.